अक्टर जीमी शेगल की नई फिल्म फैमिली ओफ ठाकुर गंज 19 जुलाई को रिलीज हो रही है फिल्म में उनके अलावा माही गिल, सौरफ, शुकला, मनोज, पावा और मुकेश, तिवारी जैसे सितारे नजर आएंगे अपने इस फिल्म का प्रोमोशन करने के लिए जीमी शेगल दाकपिल शर्मा शो में पहुचे उनके साथ माही गिल, पवन, मलोत्रा, सुरेश, शुकला भी मौजूद रहे शो के दोरां जीमी शेगल ने बताया कि उनके प्रफॉर्मेंस से खुश होकर गुलजार ने उन्हें एक खास तौफा दिया है वही माही गिल ने खुलासा किया है कि उन्हें एक ऐसे पहली फिल्म मिली टपिल के शो में माही गिल ने फिल्म इंडस्री में अपने सफर के बारे में बताया माही ने बताया कि उन्हें मिलनसार होने के लिए कहा जाता था उन्हें पार्टी में शामिल होने और लोगों से मिलने जुनने के लिए बोला जाता था माही ने बताया कि उन्हें एक बर्दे पार्टी के वज़ा से पहली फिल्म मिली दरअसल बर्दे पार्टी में चार घंटे से डांस परफॉर्मेंस कर रही थी उस पार्टी में अनुराग कशब भी मौजूद थे उन्होंने उसे नोटिस किया इसके बाद अनुराग ने उन्हें पहली फिल्म देव डी के लिए अप्रोच कर दिया जिमी शेगल ने बताया कि मार्चिस फिल्म की शूटिंगे दौरान डिरेक्टर गुलजार मेरे परफॉर्मेंस से काफी इंप्रेस हो गय थे इसके लिए उन्होंने खुशो कर मुझे दो औरेंज कैंडीज भी दी थी उन्होंने कहा था कि उस समय में इंडस्ट्री में बिलकुल नया था ऐसे में उस टौफी का मिलना मेरे लिए बड़ी बात थी इसके आग एज जीमी ने बताया कि उन्होंने टौफी को नहीं खाया ये सोच कर कि ये टोकन है जो डिरेक्टर ने प्रशंसा के रूप में मुझे दिया है गौरतलब है कि इसके पिछले एपिसोड में सिंगर अर्मान मलिक ने भाई अमाल और पिता डबू मलिक के साथ शिर्कत की थी अर्मान ने बताया था कि वे एक फेमस इंटरनाशनल मुजिकल स्कूल में अड्मिशन लेना चाहते हैं लेकिन उसकूल की फीस बहुत जादा थी पिता डबू ने कहा था कि किसी भी हालत में अर्मान को स्कूल में अड्मिशन देलाना चाहते हैं या तक कि वे अपना घर तक बेचने के लिए तयार हो गए थे आज के लिए पसितना ही बाकी फिल्मी दुनिया के तमाम बड़ी खबरों से चुटे रहने के लिए आप देखते रहेए असले इंटर्टेंडमेंट